हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं Shreyans Kothari लेके आया हूं दोस्तों आपका प्यारा series beat the concept. Beat the concept ऐसे कुछ वीडियोस हैं जहां पे छोटे छोटे वीडियोस बना के हम एग्जाम उपयोगी कॉन्सेप्ट को क्लियर कर रहे हैं। दोस्तों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है इंग्लिश और रीजनिंग के कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट जहां आप आम तौर पे गलती करते ही करते हैं, उन गलतियों से कैसे दूर हटना है, उन गलतियों से कैसे उबार पाना है, लिए चलते हैं दोस्तों Beat The Concept. तो यहां पे आज का कॉन्सेप्ट क्या है दोस्तों? आज का कॉन्सेप्ट मैं इंग्लिश के लिए इंग्लिश से लाया हूं और इंग्लिश में एक चैप्टर है दोस्तों Article. Article चैप्टर है जो आपने शायद जरूर पढ़ा होगा, ए एन और द और एक साथ में जीरो Article क्रॉस वाला। यहां पे जो मैं आपको समझाने जा रहा हूं वो एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों। बाय और कार, ये दो चीजें आपको ध्यान रखनी है। यानी कि अगर मैं कहूं आपसे कि बाय कार और इन अ कार, ध्यान से देखेगा, जब भी मैं बाय के साथ कार या फिर ट्रेन या फिर इस तरह का कुछ भी लगाऊं, एयर लगाऊं, तो यहां पे मुझे ध्यान रखना है इन दोनों शब्दों के बीच किसी प्रकार का Article ए, एन या द नहीं चाहिए। वापस से सुनिए मेरी बात को, अगर मुझे कार या ट्रेन या एयर या बस कुछ भी लगाना है, मैं अगर बाय का प्रयोग करता हूं, मुझे उसके बीच में कोई Article नहीं चाहिए। अगर Article आया है that means error है, आपको ध्यान रखना है कि वो गलत है। ठीक उसी प्रकार से इन कार जब आएगा तो इन अ कार या इन the car दोनों चलेंगे। डिफरेंस समझिएगा, जब हम बाय कार की प्रयोग करते हैं that means हम मींस ऑफ ट्रांसपोर्ट की बात कर रहे हैं। हम मींस ऑफ ट्रांसपोर्ट के बारे में कह रहे हैं कि भैया कार के द्वारा, यानी बाय कार आए हैं हम, मींस ऑफ ट्रांसपोर्ट संसाधन, उसका जो साधन है वो। और इन कार की जब भी हम बात करते हैं that means हम यहाँ पे उस व्हीकल की बात कर रहे हैं। मैं एक कार से आया हूं, मतलब मैं मेरी कार में आया हूं, तो मैं एक कार में आया हूं, कार में आया हूं, कार से आया हूं, यही डिफरेंस है। कार वो साधन था जिससे मैं आया हूं, कार वो व्हीकल था जिससे मैं आया हूं। अरे भैया यही वाली कार से तो मैं आया हूं, in the car, I was in the car. So जब भी इन और कार का प्रयोग किया जाएगा तो द या अ लगाया जाएगा, लेकिन जब भी बाय के साथ कार आएगा तब कोई Article नहीं लगेगा। ये तो आपको समझ आ गई बात। अब इसी कॉन्सेप्ट से एक और नया कॉन्सेप्ट है दोस्तों टेलीविजन का। टेलीविजन का क्या कॉन्सेप्ट है वो भी समझा देते हैं आपको दोस्तों। टेलीविजन से आपको ये समझना है, मेरी बात को समझिएगा।
टेलीविजन से जुड़े हुए दो तरह के लोग हैं दोस्तों। एक वो लोग हैं जो इस टेलीविजन पे आपको प्रोग्राम देते हैं। ये जो टीवी लाया हूं मैं शायद बहुत पुराने ज़माने की लाया हूं, हमारे ज़माने की टीवी हैं, आजकल ऐसी टीवी देखने को नहीं मिलेंगी। आजकल तो यहाँ रिमोट होता है, यहाँ पहले स्विचेस होते थे, खड़े होके जाके आपको चेंज करना पड़ता था। सो हम बात कर रहे थे टेलीविजन पे दो तरह के लोग जुड़े हुए हैं। एक वो जो टेलीविजन पे कोई प्रोग्राम देते हैं, एग्जाम्पल के तौर पे क्या ऐसा हो सकता है, एग्जाम्पल के तौर पे हो सकता है दोस्तों कि आस्था टीवी, जी न्यूज वाले या संस्कार वाले या टेन स्पोर्ट्स वाले, ये सारे लोग टेलीविजन पे प्रोग्राम देते हैं। और एक हम लोग जुड़े हैं जो हम टीवी पे प्रोग्राम देखते हैं। तो मैंने कहा दो तरह के लोग जुड़े हैं, एक वो जो टीवी प्रोग्राम देने वाले होते हैं और एक वो जो टीवी प्रोग्राम देखने वाले होते हैं। अब जरा सोचिएगा मेरी बात को जो मैं कह रहा हूं। जब मैं कहता हूं आपको कि ये टीवी पर प्रोग्राम दे रहे हैं, क्या ये सभी लोगों की टीवी पे प्रोग्राम दे रहे हैं जिनके प्रोग्राम आता है, या सिर्फ और सिर्फ आपके लिए स्पेशली कस्टमाइज दे रहे हैं? सोचिएगा जरा, सभी को दे रहे होंगे ना। जब ये सभी को दे रहे हैं जनरल वे में तो हम कहते हैं ऑन टीवी। ये प्रोग्राम कहां आ रहा है? On TV. लेकिन जब आप प्रोग्राम देख रहे हैं तो क्या अपने घर पे आप अपनी टीवी पे ही देख रहे हैं या कॉलोनी की सारी टीवी अपने घर पे मंगा के देखते हैं? जरा सोचिएगा, कॉलोनी की सारी टीवी मंगाते हैं? नहीं, अपने घर पे जो टीवी है उसी पे देखते हैं। आप जब टीवी पे प्रोग्राम देखेंगे तो स्पेसिफिक हो जाएंगे, तो जब आप देखेंगे तो इसे कहेंगे ऑन the TV. मेरी बात को समझिएगा, जब प्रोग्राम ब्रॉडकास्ट किया जा रहा है, टेलीकास्ट किया जा रहा है तो ऑन टेलीविजन आता है। मैं जब उसे देखता हूं तब मैं ऑन the TV का प्रयोग करता हूं। मेरे कहने का मीनिंग समझिएगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं। सेंटेंस में उस टीवी का प्रयोग कैसे किया गया है उस पर निर्भर करेगा। अभी एक काम करते हैं, एक एग्जाम्पल मैं आप लोगों के लिए लिखता हूं, देखिएगा, ये देखिएगा, मैं एक एग्जाम्पल लिख रहा हूं आप लोगों के लिए। This match will be telecast on the T V या television and I will, या shall लगा देना चाहिए आई के लिए, I will definitely watch it on television. अब मेरी बात को समझिएगा, हमने यहां पे क्या किया, यह जो मैच है टेलीकास्ट यानी प्रसारित किया जाएगा टीवी पर। जब दोस्तों जब ये टीवी पे प्रसारित किया जाएगा तो आपके अकेले के घर पे आएगा या सभी के घर पे आएगा? सभी के आएगा ना, उस केस में द नहीं लगेगा, ऑन टीवी ही आएगा। यही तो हमने कहा था जब प्रोग्राम टेलीकास्ट किया जाता है तो ऑन टेलीविजन आता है। इसी तरीके से on T V, on radio, in newspaper कर सकते हैं आप। एंड I will watch, जब मैं देखूंगा इसे तो क्या मैं अपने घर की टीवी पे देखूंगा? जी हाँ, स्पेसिफिक हो जाएंगे हम, जनरलाइज से अलग चले जाएंगे। तो यहां जब हम देखने वालों की श्रेणी में आएंगे ऑन the TV लगाएंगे, जब हम भेजने वालों की श्रेणी में आएंगे तो ऑन टीवी लगाएंगे। तो I think I have made myself very much clear. ऐसे कुछ शानदार शानदार कॉन्सेप्ट, अभी और भी बहुत सारे कॉन्सेप्ट बाकी हैं। इसी तरीके से आप हमारा साथ बनाए रखिए, हम ऐसे ही बहुत ही धमाकेदार कॉन्सेप्ट आपके लिए लाते रहेंगे आपके ही प्यारे चैनल पे जिसका नाम है digital Tyari. Thank you.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.